हेलो ट्रेडर्स, तो भाई लोग स्वागत है आपका आज की इस नई वीडियो में। अभी टाइम हुआ है भाई नौ बज के तेरह मिनट और यहाँ पे देख सकते हैं आप मार्केट यहाँ पे ओपन हो रहा है, गैप अप ओपन हो रहा है भाई डेढ़ सौ पॉइंट का। तो अभी हम लाइव मार्केट में ट्रेड लेके देखेंगे भाई, तो वो इंतज़ार करते हैं, मार्केट का पेपर ट्रेड करूँगा भाई। तो भाई लोग आप देख सकते हैं मार्केट यहाँ पे ओपन हो चुका है, प्रॉपर यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो अभी हम रेजिस्टेंस और सपोर्ट की अगर बात करें भाई, तो भाई लोग आप देख सकते हैं प्रीवियस वेव का एक रेजिस्टेंस ही यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बना और ये जो प्रीवियस रेजिस्टेंस है इंपॉर्टेंट, यही रेजिस्टेंस यहाँ पे एक सपोर्ट का काम कर रहा है, ठीक है भाई। तो सपोर्ट यहाँ पे बन चुका है और भाई इंतज़ार करते हैं जब ये प्रॉपरली यहाँ पे इसको ब्रेक करेगा ना, पैंतीस हज़ार पाँच सौ के साइकोलॉजिकल नंबर को अगर ये ब्रेक करता है तो हम एक यहाँ पे कॉल बाई करने की कोशिश करेंगे भाई। तो भाई लोग आप यहाँ पे देख सकते हैं पैंतीस हज़ार को ये प्रॉपरली यहाँ पे रेजिस्टेंस मान रहा है, पैंतीस हज़ार का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस यहाँ पे दिख रहा है और चैनल में ये चल रहा है भाई। तो भाई एक पेपर ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे। तो भाई लोग आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे पैंतीस चार सौ का पीई यहाँ पे ऐड किया हुआ है और पाँच सौ अड़तीस यहाँ पे इसका प्राइस चल रहा है। तो इस पाँच सौ चौंतीस पे मैं इसे बाई करता हूँ भाई, ठीक है। पाँच सौ पैंतीस के स्ट्राइक प्राइस पे मैं इसको बाई करता हूँ। अभी मैं दिखाता हूँ आपको कि कितना प्रॉफिट हो सकता है और मैं आपको बताऊँगा भाई कि मैंने ये पीई बाई क्यों किया है यहाँ पे, ठीक है भाई। तो भाई लोग आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है, मुझे यहाँ पे प्रॉफिट हो चुका है, ठीक है भाई। पैंतीस पॉइंट के आसपास मुझे मिल चुके हैं। तो भाई लोग आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे चल रहा है, लगभग 600 पे पहुँच चुका है, 600 को क्रॉस कर रहा है। मैंने आपको दिखाया था भाई 535 पे मैंने बाइंग दिखाई थी, पेपर ट्रेड कर रहा हूँ मैं और लगभग 600 पे पहुँच चुका है, मतलब कि लगभग 65 पॉइंट है भाई। तो मेरा तो टारगेट भाई केवल 40 पॉइंट का होता है, तो 40 पॉइंट लेके मैं निकल जाता हूँ। 40 पॉइंट 50 पॉइंट मुझे ईजिली यहाँ पे मिल चुके हैं और मैंने अपना प्रॉफिट ये मान लीजिए आप बुक के लिया है। तो भाई लोग पेपर ट्रेड ऐसे करते हैं, लाइव मार्केट में मैंने आपको पे, पेपर ट्रेड करके दिखाई है। अभी मैं आपको लॉजिक बताने वाला हूँ भाई कि मैंने भाई ये यहाँ पे पीई बाई करके ये प्रॉफिट कैसे निकाला है, वो आप समझने की कोशिश करें। तो भाई लोग हम आ चुके हैं चार्ट में और आप देख सकते हैं मैंने आपको जो 600 वाला प्रॉफिट दिखाया था वो लगभग इस जगह पे था और आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने प्रॉफिट की बुकिंग की अपने की जो मुझे मिलना था। और यहाँ से आप देख सकते हैं तुरंत ही यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बन चुकी है, मार्केट ऊपर की ओर जा चुका है, ठीक है भाई। तो मतलब कि हमने यहाँ पे एग्जैक्ट एग्जिट किया है और एग्जैक्ट एंट्री कहाँ पे की थी भाई आपको मैं बता दूँ, आपने दिखाया भी था मैंने भाई आपको, मैंने यहाँ पे एग्जैक्ट एंट्री की थी और यहाँ से मैंने यहाँ पे आपको प्रॉफिट बुक करके दिखाया भाई। तो भाई मैंने यहाँ पे पुट बाई क्यों किया वो आप समझने की कोशिश करें कि यहाँ पर ये जो लेवल है, ये लेवल कौन सा है भाई, ये लेवल है भाई पैंतीस हज़ार पाँच सौ का। पैंतीस हज़ार पाँच सौ एक इम्पोर्टेंट लेवल क्यों है, क्योंकि ये एक साइकोलॉजिकल नंबर है भाई, राउंड नंबर है, तो राउंड नंबर एक इम्पोर्टेंट लेवल होता है, ठीक है भाई। दूसरा कारण ये है भाई कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एक प्रीवियस एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस एक यहाँ पे बन रहा है, देख सकते हैं आप यहीं पे पैंतीस हज़ार पाँच सौ को यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बनाया है, यहाँ भी रेजिस्टेंस है, अगेन यहाँ पे भी आके आप देख सकते हैं रेजिस्टेंस का आज भी यहाँ पे काम किया है, ठीक है। तो मैंने ये राउंड नंबर लिया, ठीक है भाई। बड़े ट्रेडर्स क्या करते हैं भाई, केवल राउंड नंबर पर ही ट्रेड कर देते हैं। दूसरा भाई मैंने यहाँ पे आपको दिखा दूँ कि मैंने एक चैनल क्रिएट किया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसी चैनल के साथ में ये बहुत अच्छा यहाँ पे रिस्पेक्ट कर रहा है इस चैनल को। और भाई मैं आपको हमेशा बोलता रहता हूँ कि केवल एक लेवल के ऊपर आप ट्रेड ना करें, कम से कम दो लेवल होने चाहिए। तो भाई मुझे एक यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक रेजिस्टेंस मिला है इस ट्रेंड लाइन का, ये एक ट्रेंड लाइन है और यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम कर रही है। दूसरा रेजिस्टेंस कहाँ है यहाँ पे, ये यहाँ पे साइकोलॉजिकल नंबर का दूसरा रेजिस्टेंस है। इन दोनों रेजिस्टेंसों को देखकर भाई मैंने तुरंत यहाँ पे पीई बाई कर लिया। और मैंने क्या देखा भाई, ये जो यहाँ पे पहली वाली कैंडल जो बनी है भाई यहाँ पे, ये ये कैंडल यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर रही है। दूसरी वाली जो रेड कैंडल है वो यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करती हुई दिखी मुझे। तुरंत मैंने यहाँ पे एक पीई बाई किया। और मेरा भाई अगर स्टॉप लॉस में लगातार वैसे स्टॉप लॉस मैंने लगाया नहीं है, अगर स्टॉप लॉस मेरा होता भाई तो वो होता भाई इसके ऊपर, ठीक है। ये जो पहली वाली कैंडल है पाँच मिनट की, इसके ऊपर मेरा स्टॉप लॉस होता। मैंने स्टॉप लॉस वैसे लगाया नहीं और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक अच्छा प्रॉफिट मुझे यहाँ पे मिला, ठीक है। और बात करें अगर एग्जिट की, तो मैंने यहाँ पर ही एग्जिट क्यों किया है तो वो भी आप समझने की कोशिश करें कि ये एक प्रीवियस सपोर्ट है, इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट सपोर्ट कैसे बना है ये, क्योंकि एक वेव का रेजिस्टेंस था, दूसरी वेव ये है भाई, दो वेव हैं। और तीसरी बात यहाँ पे आप देख सकते हैं जब ये डाउनफॉल आया तो यहीं पे इसने क्लोजिंग की है। ये जब इसने यहाँ पे ऊपर जाके क्लोजिंग की है ना, तो यही एक इम्पोर्टेंट यहाँ पे एक सपोर्ट का काम बना है और यहाँ पर हमने एग्जिट कर दिया, ठीक है भाई। तो भाई लोग अगर हम कैलकुलेशन करके देखें, मैंने आपको दिखाया था भाई कि 535 पे मैंने बाई किया पीई को और 600 के आसपास, 600 से ऊपर गया था, मैंने यहाँ पे सेल किया, ठीक है। प्रॉफिट मुझे कितना मिला, 65 पॉइंट का, ठीक है। अगर हम 65 को छोड़ें, अगर हम केवल 60 पॉइंट को यहाँ पे बुक कर लेते हैं और 10 लॉट पे हम काम करते हैं, मतलब कि भाई 250 क्वांटिटी, ठीक है। तो अगर हम इसका गुणा करें भाई तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कम से कम पंद्रह हज़ार का यहाँ पे एक अच्छा प्रॉफिट हमको मिला, ठीक है। समझ में आई बात? तो भाई पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट दस लॉट पे बहुत अच्छा प्रॉफिट है, छोटा प्रॉफिट बिल्कुल भी नहीं है। मार्केट लाइव चल रहा है, मैंने आपको दिखाया भाई कि यहाँ पे मैंने यहाँ पे आपको बिल्कुल एग्जैक्ट एंट्री दी थी। एग्जैक्ट एंट्री कहाँ पे की भाई, इस जगह पे, बिल्कुल बिल्कुल दूसरी वाली जो रेड कैंडल है यहाँ पे मैंने एग्जैक्ट एंट्री की और एग्जैक्ट मैंने एग्जैक्ट यहाँ पे किया भाई, ठीक है। उसके बाद ये ऊपर की ओर दोबारा से गया, यहाँ पे आप देख सकते हैं दूसरी ऊपर ऊपर की ओर गया और अगेन यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउनफॉल आपको दिख रहा है। अभी आपको माइंडसेट भाई हमेशा ये नहीं होना चाहिए कि भाई ये दोबारा डाउनफॉल आया तो अच्छा प्रॉफिट दोबारा ले लें, फिर और डाउन जाएगा तो भाई ये डेढ़ लाख का प्रॉफिट हो जाएगा। भाई ऐसा मत सोचा करें, क्योंकि ये मार्केट है पूरे दिन चलेगा भाई, कितना भी डाउन जा सकता है, कितना भी अप जा सकता है, कुछ भी हो सकता है, समझो भाई। तो ये बिल्कुल भी ना सोचा करें कि भाई हम पूरा प्रॉफिट लेंगे, क्योंकि भाई अगर आपका माइंडसेट ख़राब हो गया ना, जैसे आपको यहाँ पे सपोर्ट मिलेगा, ये मार्केट यहाँ तक डाउन आता है तो आप ये सोचेंगे भाई यार यहाँ तक रोक लेते तो अभी ये पच्चीस हज़ार तीस हज़ार हो जाते, फिर ये यहाँ से यहाँ पे बाई कर लेंगे तो बहुत अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर मिल जाएगा। तो भाई अपना माइंडसेट अगर आप ख़राब करोगे ना तो भाई आपको बिल्कुल भी पैसा नहीं मिलेगा, क्योंकि भाई शेयर मार्केट आपके इमोशन से खेलता है, ठीक है।
आप अपने इमोशंस पे हावी ना होने दें शेयर मार्केट को। मार्केट को आप बिल्कुल पेशेंस से बड़े प्यार से समझें और तभी ट्रेड करें भाई, जब आप रिलैक्स हो, माइंड आपका फ्री हो, फ्रेश हो, तभी मार्केट में आप इन्वेस्ट करें, क्योंकि भाई मार्केट आपका पैसा खाने के लिए बैठा, पैसा आपको देता तो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये एक सपोर्ट बनने की कोशिश कर रहा है। आप देख सकते हैं मैंने यहीं पे मैंने एग्जिट किया था, दोबारा ऊपर की ओर गया, दोबारा भी यहाँ पे एक सपोर्ट बनता हुआ दिख रहा है, ग्रीन कैंडल बन चुकी है, आप बिल्कुल देख सकते हैं। अभी अभी क्या लग रहा था, ऐसा लग रहा था भाई कि बहुत बड़ी गिरावट आने वाली है और तुरंत ही मार्केट ने यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर की ओर रिकवर कर रिकवर करना शुरू कर दिया। तो मार्केट से भाई खेलें नहीं, मार्केट में से चुपचाप छोटा सा प्रॉफिट लेके निकल जाएं और बंद करके रख दें। मार्केट को अगर आप देखते रहोगे ना तो हर जगह पे आपको एक एंट्री दिखेगी, ठीक है, हर जगह पे एंट्री दिखेगी, हर जगह पे आपको एक अच्छा प्रॉफिट दिखेगा और आपका पैसा डूब जाएगा, ठीक है भाई। तो छोटा सा प्रॉफिट लें और मार्केट को बंद करके रख दें, वो कहीं भी जाए, कहीं कुछ भी करे भाई। तो भाई उम्मीद करता हूँ जो मैंने आपको समझाया है वो आपकी समझ में आया हो। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।